भाईयों और बहनों, असम सरकार यहां नई राष्ट्रिय शिक्षा निती को भी जल्द से जल्द लागू करने की कोशिच कर रही है। इस नई राष्ट्रिय शिक्षा निती का लाप असम को, यहां के जनजातिय समाज को, चाय बागान में काम करने वाले मेरे स्लमीक भाईयों बेहनों के बच्चों को बहुत अधिकलाब होने वाला है। वो इसलिए क्योंकि इसमें स्थानिय भाशा में पढ़ाई और स्थानिय व्योसाओं से जुड़े कौशल उसके निर्मार पर बल दिया गया है। जब स्थानिय भाशा में मेडिकल पढ़ाई होगी, जब स्थानिय भाशा में टेक्निकल एजुकेशन दी जाएगी, तो गरीब से गरीब के बच्चे भी डॉक्टर बन सकेंगे, इंजिनियर बन सकेंगे और देश का कल्यान करेंगे। गरीब से गरीब माबाप के सपने पूरे कर पाएंगे। असम जैसा राज्य जहां टी, टुरियम, हैंडलूम और हैंडिक्राफ आत्म दिर्भता की बहुत बड़ी ताकत है। ऐसे मैं यहां के युवा, जब इन स्किल्स को स्कूल और कॉलेज में ही सिखेंगे, तो इसे बहुत लाब होने वाला है। आत्म दिर्भता की नीव वही से जुड़ने वाली है। इस साल के बजेट में भी जनजातियक शेत्रों में सेक्रों ने एक लव्या मॉडल स्कूल खोलने का प्रावदान किया गया है, जिसका लाब भी असम को मिलेगा।